नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों वोटर आईडी कार्ड का बहुत ही बड़ी अपडेट। दोस्तों PVC plastic voter ID card को अपना एड्रेस पे मंगाने के लिए एक नया सर्विस को लॉन्च कर दिया गया है, जिसके तहत अगर आप अप्लाई करते हैं यानी ऑर्डर करते हैं तो बहुत ही कम समय में और बहुत ही सिंपल तरीका से बिल्कुल फ्री में PVC plastic voter ID card को आपके एड्रेस पे सेंड कर दिया जाएगा। और दोस्तों ऑर्डर करने के लिए अब आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगा और ज़्यादा इंतजार भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। बहुत ही कम समय में अपना मोबाइल फोन से बहुत ही सिंपल तरीका से ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर करने के बाद बहुत ही कम समय में PVC plastic voter ID card को सेंड कर दिया जाएगा बिल्कुल फ्री में। तो कैसे ऑर्डर करना है, क्या इसका प्रोसेस है, क्या इसका प्रक्रिया है, सारा कुछ इस वीडियो में हम कंप्लीट बताने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों बहुत ही कम समय में PVC plastic voter ID card को घर पे मंगाने के लिए सबसे पहले मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। सर्च बॉक्स में टाइप करना है वोटर हेल्पलाइन, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस प्रकार से ऐप देखने के लिए मिल जाता है और इस ऐप में बहुत ही बड़ी अपडेट किया गया है, जिसे आप बहुत ही आसान तरीका से और बहुत ही सिंपल तरीका से PVC plastic voter ID card के लिए ऑर्डर कर सकते हैं। और दोस्तों ये ऐप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का है। तो इस ऐप को सबसे पहले अपना मोबाइल में इस प्रकार से इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद इस प्रकार से ऐप को ओपन कर लेना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है न्यू यूजर के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप कर देना है और यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम को टाइप करना है, इस बॉक्स में लास्ट नेम को टाइप करना है और यहाँ पे अपना मनपसंद से कोई पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है जो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है। अब आपको क्या करना है, इस ऐप में सबसे पहले लॉगिन करना है, उसके लिए बैक हो जाना है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है, पासवर्ड को टाइप करना है, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप कर देना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है लॉगिन now के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं सक्सेसफुली लॉगिन हो जाते हैं। और लॉगिन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इस ऐप में बहुत ही बड़ी अपडेट किया गया है। अब यहाँ पे देखिए बिल्कुल नए तरीका के यहाँ पे ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है।
अब यहीं से बहुत ही सिंपल तरीका से PVC plastic voter ID card के लिए ऑर्डर करना होगा और बहुत ही कम समय में बिल्कुल फ्री में आपके एड्रेस पे PVC plastic voter ID card को सेंड कर दिया जाएगा, रिजेक्ट नहीं होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे जो दिख रहा है वोटर रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है करेक्शन का, फार्म संख्या जो एट दिख रहा है, इसी के ऊपर सबसे पहले क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है लेस्ट स्टार्ट के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। पहला ऑप्शन में बोला गया है कि अगर आपके पास अभी वोटर आईडी नंबर अवेलेबल है तो यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, और अगर नहीं है तो आपको क्या करना है, नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो मेरे पास ऑलरेडी voter आईडी नंबर अवेलेबल है, तो चलिए यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अपना वोटर आईडी नंबर को टाइप करना है। यहाँ पे अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिच डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। वोटर आईडी कार्ड में जितना भी डिटेल्स होगा सारा कुछ डिटेल्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है और लास्ट में देखने के लिए मिल जाता है नेक्स्ट के ऑप्शन, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए ऑर्डर करने के लिए चार स्टेप दिया गया है। चार स्टेप में आपको यहाँ पे फिलअप करना है। तो सबसे पहले क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। ये सब आप सभी को फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक फिलअप किया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है। यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगर आप रिलेटिव का मोबाइल नंबर देना चाहते हैं तो यहाँ पे आप जो है कि दे सकते हैं, नहीं तो इस वाले ऑप्शन को छोड़ सकते हैं, ऑप्शनल है। इसी प्रकार से अगर आप ईमेल आईडी देना चाहते हैं तो यहाँ पे दे सकते हैं, नहीं तो आप इस वाले ऑप्शन को छोड़ सकते हैं, ऑप्शनल है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दूसरा स्टेप का पेज ओपन हो जाता है, जिसमें यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसमें से आपको सेलेक्ट करना है। थर्ड वाला जो ऑप्शन दिख रहा है ईपीआईसी विदाउट करेक्शन, इसी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए रीजन को सबसे पहले सेलेक्ट करना है। वोटर आईडी कार्ड को किस लिए अपना एड्रेस पे मंगा रहे हैं, सबसे पहले यहाँ पे रीजन को सिलेक्ट करना है। तीन ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों अगर आपका वोटर आईडी कार्ड खो गया और अगर आप इसका कंप्लेन दर्ज करवा दिए हैं, एफआईआर दर्ज करवा दिए हैं, तो फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है और यहाँ पे देखिए एफआईआर का कॉपी को अपलोड करके नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। या फिर अगर प्राकृतिक आपदा से अगर आपका वोटर आईडी कार्ड किसी प्रकार का नष्ट हो जाता है तो उसके लिए आपको क्या करना है, सेकेंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है।
उसके बाद यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है एक बॉक्स, बॉक्स पे टिक आउट करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहाँ पे सबसे पहले अपना प्लेस के नेम को टाइप करना है। जिस एड्रेस पे आप जो है कि मंगा रहे हैं PVC plastic voter ID card को, उस एड्रेस को यहाँ पे आपको टाइप करना है। तो चलिए यहाँ पे हम अपना विलेज के नेम को टाइप कर लेते हैं और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि थ्री स्टेप कंप्लीट हो गया है। अब आपको क्या करना है, डन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप डन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए जितना भी आपका वोटर आईडी कार्ड में डिटेल्स होगा और जितना भी आपने सेलेक्ट किए हैं, जितना भी फिलअप किए हैं, सारा कुछ यहाँ पर आपको एक बार देखने के लिए मिल जाता है। अगर सारा कुछ डिटेल्स सही है तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कन्फर्म। कन्फर्म के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ से देखिए PVC plastic voter ID card के लिए ऑर्डर हो गया है और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि thank you का मैसेज यहाँ पे आ गया है और यहाँ पे देखिए एक रेफरेंस आईडी नंबर देखने के लिए मिल जाता है। इस नंबर को सबसे पहले नोट करके रख लेना है या स्क्रीनशॉट करके रख लेना है। इसका स्टेटस चेक करने के लिए ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है वोटर रजिस्ट्रेशन, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो दिख रहा है ट्रैक स्टेटस के ऑप्शन, इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो रेफरेंस आईडी नंबर मिला है यहाँ पे सबसे पहले पेस्ट कर देना है और यहाँ से सबसे पहले स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ट्रैक स्टेटस, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं कि आपके सामने इस प्रकार से स्टेटस देखने के लिए मिल जाएगा। हमने यहाँ पे देखिए इस डेट में सबमिट किए हैं। अगर एक्सेप्ट हो जाता है तो यहीं पे आपको देखने के लिए मिलेगा और रिजेक्ट भी होगा तो यहीं पे आपको देखने के लिए मिलेगा। तो इस तरीका से अब आप PVC plastic voter ID card को ऑर्डर करके अपना एड्रेस पे मंगा सकते हैं।